नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से SSC Wallah यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है भृगु और मैं तहे दिल से स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन में। साथियों, अगर हम बात करें वर्ष 2023 की, तो SSC की समय समय पर अलग अलग वैकेंसीज हमें देखने मिली। चाहे शुरुआती दौर पर अगर हम बात करें तो सीजीएल हो, सीएचएसएल हो, एमटीएस का एग्जामिनेशन हो, इसके बाद आपका सीपीओ का एग्जामिनेशन, और फिर अगर हम बात करें SSC stenographer grade C grade D के एग्जामिनेशन नोटिफिकेशन के बारे में। समय समय पर ये नोटिफिकेशन समय मिले और कहीं ना कहीं हर एक विद्यार्थी जो इन एग्जामिनेशंस की preparation कर रहा है उसने इस फॉर्म को फिल भी किया। जैसे कल यानी 15 अगस्त सीपीओ एग्जामिनेशन फिलिंग की लास्ट डेट थी। अब आगामी जो एग्जामिनेशन है जिसकी फिलिंग चल रही है, फॉर्म फिलिंग, उसमें मुख्य रूप से सबसे बड़ा योगदान अगर हम बात करें तो SSC stenographer एग्जाम का है। अब ऐसे में कई सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जिनको लगता है कि हम किस तरीके से क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें जिससे कि हम कम से कम समय में Selection ले पाएं। ऐसा कुछ यहां पर हमें सिलेबस के पॉइंट ऑफ व्यू पर यानी पैटर्न के पॉइंट ऑफ व्यू पर चीजें पता चले तो ज्यादा बेहतर होगा। तो आज का ये सेशन मुख्यतः उन्हीं विद्यार्थियों को ध्यान में रखकर रखा गया है। इस सेशन के माध्यम से आपको पता चलेगा कि stenographer में हमें क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, किस तरीके से तैयारी करनी है, आदि आदि इन बातों पर हम बात करेंगे। ठीक है, तो चलिए सीधे शुरू करते हैं और बातों को ध्यान से सुनिएगा क्योंकि आपके लिए आने वाले ये जो 10 मिनट हैं वो काफी खास होंगे। Good morning, good morning, good morning everyone. तो सबसे पहले ऑलरेडी हमारे सामने SSC stenographer की एग्जाम डेट्स हैं। ठीक है, ऑलरेडी हमारे सामने SSC stenographer की एग्जाम डेट्स हैं। फिर चाहे 12 अक्टूबर की बात करें और 13 अक्टूबर, दो दिन आपका ये एग्जामिनेशन SSC की तरफ से लिया जाना है। ठीक है, अब आते हैं अगली बात पर, एग्जामिनेशन पैटर्न के बारे में देखें तो देखिए ये जो एग्जाम होता है मुख्यतः उन विद्यार्थियों के लिए रामबाण होता है या अच्छा कहा जाता है जिन्हें मैथ्स में परेशानी आती है, क्योंकि इस एग्जाम में आपको मैथमेटिक्स देखने नहीं मिलता है। आपके तीन सब्जेक्ट हैं जिसमें मेजर रोल प्ले होता है इंग्लिश का। तीन सब्जेक्ट हैं, रीजनिंग है, जनरल अवेयरनेस है और इंग्लिश है। अगर देखा जाए तो नंबर ऑफ क्वेश्चन अगर दोनों सब्जेक्ट के मिला दें तो 100 होते हैं और इंग्लिश के अकेले 100 होते हैं, यानी 200 नंबर का आपका ये क्वेश्चन पेपर यहां पर होता है। एक एक क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन एक नंबर का है, दो घंटे का आपको यहां पर समय मिलता है। एक बात ध्यान रखना, जैसे सीपीओ में हुआ था इसमें भी वही चीज है कि आपको पॉइंट बोलता है ना थ्री थ्री यानी वन थर्ड की नेगेटिव मार्किंग है। ये बात आप लोगों को ध्यान रखनी है कि नेगेटिव मार्किंग पॉइंट टू फाइव की नहीं है, अब है पॉइंट थ्री थ्री की। तो अगर आप कोई भी क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं तो उसमें विशेषकर ध्यान रखें कि नेगेटिव मार्किंग से आपको बचना है, क्योंकि पहले के मुकाबले जो नेगेटिव मार्किंग है उसको बढ़ा दिया गया है। ठीक है, चलिए अब इंग्लिश हो जनरल अवेयरनेस हो, आपका जनरल इंटेलिजेंस हो, इनके बारे में अगर हम बात करें तो देखिए दो चीजें आपको पता है। आप फिर इसके बाद आपका स्किल टेस्ट होता है जिसे टीयर टू कहते हैं। Skill test, short hand skill test होता है, 100 वर्ड्स पर मिनट, 80 वर्ड्स पर मिनट, वो मैं आपको आगे बता दूंगा। इसका जो ट्रांसक्रिप्शन होता है वो कंप्यूटर पर होता है और शॉर्ट हैंड नोट्स होते हैं वो शॉर्ट हैंड नोट पैड्स पर लिए जाते हैं, ठीक है। तो ये आपको पता होगा जो लोग शॉर्ट हैंड की तैयारी कर रहे हैं, अगर जिनका टारगेट स्टेनो है तो शॉर्ट हैंड यहां पर आवश्यक होगा ही होगा। और <coughs> एक इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखना, दोनों लैंग्वेज, जैसे मान लो शुरुआत में आप इंग्लिश फिल करते हैं फॉर्म में, तो आपका जो स्किल टेस्ट होगा वो इस इंग्लिश में होगा, लेकिन आपका सिलेक्शन होने के बाद ड्यूरिंग प्रोबेशन पीरियड आपको हिंदी भी सीखनी होगी। मेरी बात समझकर ध्यान रखना, ठीक है। तो इंग्लिश अगर आप फिल करते हैं, और ये कब होगा, जब आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल करोगे उसी में आपसे पूछेगा किस भाषा में आपको स्किल टेस्ट देना है, ठीक है। चलिए अब आते हैं हम लोग मुख्यतः क्या पढ़ें, तो सबसे इंपॉर्टेंट बात है सिलेबस डिस्कशन, क्या पढ़ना है एक्चुअली। तो बहुत ध्यान से देखिएगा, सबसे पहले जिन बातों पर हम ध्यान दे रहे हैं वो है रीजनिंग। नंबर ऑफ क्वेश्चन 50 है, नंबर ऑफ मार्क्स भी 50 है। विशेषकर अगर प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस का पैटर्न देखा जाए तो classification, analogy, coding decoding, paper folding method, matrix, word formation, Venn diagram, direction and distance, blood relation, series, verbal reasoning, non verbal reasoning. ये है आपका पूरे का पूरा सेगमेंट जो आपको पढ़ना है किसके दरमियान, रीजनिंग में, ठीक है। बात समझ में आ गई सभी लोगों को। अब देखिए, अगर आप शॉर्ट हैंड की तैयारी नहीं कर रहे तो करना शुरू करना पड़ेगा, क्योंकि केवल एक एग्जाम तो है नहीं। आप मेरी बात समझें, स्टेनोग्राफर जब स्टेनो शब्द सुनते ही हम लोग हम लोग जानते हैं, देखिए स्टेनो अपने आप में एक बहुत अच्छा जॉब माना जाता है। हर एक बड़े अधिकारी को अगर देखें, चाहे वो सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस हो या कोई, उन्हें एक स्टेनो प्रोवाइड किया जाता है, जिससे कि वे उनके सारे के सारे जो भी स्पीचेस हैं कम से कम शब्दों में रिकॉर्ड करते हैं। आप लोगों ने देखा होगा, है ना, तो वो स्टेनो के द्वारा ही होता है। तो ये आप लोग ध्यान रखिएगा। This is basically your reasoning के बारे में सिलेबस डिस्कशन। अब आते हैं सिलेबस डिस्कशन किसका, जनरल अवेयरनेस। देखिए जनरल अवेयरनेस एक वास्ट सब्जेक्ट है। अब आप इसमें यह सोचो कि 50 क्वेश्चन आपके आने हैं, ठीक है। अब इन 50 क्वेश्चंस में सबसे जरूरी बात प्यारे दोस्तों क्या होती है कि ये करंट अफेयर्स, यहां पर ध्यान दीजिएगा, करंट अफेयर्स, आजकल करंट अफेयर्स का रोल SSC में बढ़ता जा रहा है। लेकिन यहां मैं एक चीज की क्लैरिटी दे दूं, जब भी हम SSC के एग्जाम्स में करंट अफेयर्स सुने तो प्लीज इसे बैंक के एग्जामिनेशंस के साथ तुलना मत कीजिए।
क्यों भैया? क्योंकि बैंक में सामान्यतः तीन से पांच महीने, मैक्सिमम छह महीने का करंट अफेयर्स होता है, लेकिन SSC में जो जनरल अवेयरनेस होती है वो आप मानकर चलिए ट्वेल्व मंथ्स, कम से कम बारह मंथ का आपका करंट अफेयर लेकर चलना है। यानी मान लो आपका एग्जाम अक्टूबर में होना है तो आपको अक्टूबर 2022 से, यानी लगभग जुलाई 2022 से और अब तक का, यानी कब तक का, सितंबर तक का करंट अफेयर अपडेट करना है। क्या मेरी बात समझ में आ गई? ध्यान रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके साथ साथ स्टैटिक, अब ये देखो स्टैटिक में क्या क्या है। स्टैटिक जनरल नॉलेज जिसमें इंडियन हिस्ट्री, कल्चर, ये सारी चीजें, science, current affair, sports, books and authors, important schemes, portfolios, people in news, awards, dance आपने देखा होगा सीएचएसएल में और सीजीएल में जो क्लासिकल डांस रिलेटेड क्वेश्चंस आपको देखने मिले, राइट। तो वहां आपको ये बात ध्यान रखना है कि यहां से क्वेश्चन बन रहा है, पॉलिटी से क्वेश्चन बन रहे हैं SSC में, आर्टिकल्स से, चाहे फिर आर्टिकल 23 हो, 20 हो। अब देखिए अगर करंट अफेयर की बात करें तो हाल ही में आप सभी को पता होगा कि आईपीसी, सीआरपीसी और एविडेंस जो हम लोगों के ये नियमावली है, इनके नाम बदलने का जो प्रावधान है, अमेंडमेंट करने की बात यहां पर संसद भवन में रखी गई, शायद आपको पता होगा। तो ये एक लेटेस्ट आपका, मैं बोलूंगा <clears throat> इसको करंट अफेयर में ही हम लोग काउंट करेंगे। तो ऐसी चीजें जो भी अपडेट्स हैं जरूर आप ध्यान रखें। इसके बाद आता है सबसे इंपॉर्टेंट रोल जो है इंग्लिश के सिलेबस का, और सबसे ज्यादा वेटेज आपको इसी का देखने मिलता है आपके एग्जाम में। सबसे ज्यादा वेटेज आपको इसी का देखने मिलता है। आपके नंबर ऑफ क्वेश्चन हंड्रेड है और नंबर ऑफ मार्क्स भी हंड्रेड है। ध्यान रखना, रीडिंग कॉम्प्रहेंशन, क्लोज टेस्ट दोनों ही आपको यहां देखने मिलते हैं। Fill in the blank, spellings, idioms, one word substitution, sentence correction, error spotting, spelling mistake, phrase replacement या जिसे बोलते हैं सेंटेंस इंप्रूवमेंट। ठीक है, इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं पीक्यूआरएस भी आपको यहां देखने मिलेंगे। Yes, according to previous year questions अगर आप देखें तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। बात समझ में आ गई प्यारे दोस्तों? तो ये चीज आप लोग ध्यान रखें कि 100 क्वेश्चन आपके बनने हैं, है ना। आप वोकैब के पार्ट पर एंटोनिम्स लेकर चलेंगे, एंटोनिम्स हैं, सिनोनिम्स हैं, ठीक है, ये सारी की सारी चीजें यहां पर शामिल हैं किसमें, इंग्लिश के सेगमेंट में। ठीक है, अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, इंग्लिश कैसे सुधारें। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट रोल है वोकैब का। वोकैब लोग यहां पर मैं देख रहा हूं पैसे देके याद कर रहे हैं, किसी से बोलता है ना बैच मिल जाए, बुक मिल जाए, लेकिन मैं आपको यहां पर एक सजेशन दूंगा, अगर आपको वोकैब स्ट्रॉन्ग करनी है, शाम को सात बजे सेवन पी एम यूट्यूब चैनल पर आपका भाई फ्री क्लास ले रहा है, किसकी? वोकैब की। आप जुड़िए, एग्जाम तक रेगुलर रहिए, वोकैब की प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी, ट्रस्ट मी ऑन दिस। और अगर आप क्वेश्चन और प्रैक्टिस दोनों लेकर चलना चाहते हैं तो आप 5 पीएम मेरे साथ जुड़ें। ये फ्री क्लासेस हैं, ज्यादा कुछ आपको करना ही नहीं है, फ्री यूट्यूब क्लास। अब अगर आप समय नहीं दे सकते हो तो ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। आपको बस आना है पेन पेपर लेकर, और जहां आपको जो जो चीजें मैं बोलूं नोट कर लेना है और उन्हें रिवाइज कर लेना है। That is the simple segment, ठीक है। तो ये पूरा सिलेबस था। अब हाउ टू स्टडी, इसके बारे में बात कर लें। आप चेकलिस्ट तैयार कीजिए अब से एग्जामिनेशन तक, यानी जो एग्जाम आपका 12 अक्टूबर को होने जा रहा है, आप चेकलिस्ट तैयार कीजिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, chapter wise concepts plus questions ये कवर करने हैं। पहला पॉइंट समझ में आ गया, यानी हमें हड़बड़ाना नहीं है, हमें सबसे पहले क्या करना है, चैप्टर वाइज क्वेश्चंस और उनके कॉन्सेप्ट्स साथ में लेकर चलने हैं और प्रॉपर उनका रिवीजन करते चलना है। देखिए अगर आप रिवीजन मिस कर रहे हैं तो आप बहुत बड़ी गलती करते हैं। तो आप मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनिएगा प्यारे दोस्तों कि आप क्या करें, कॉन्सेप्ट्स पढ़ें, नए कॉन्सेप्ट हो सकते हैं, क्वेश्चन गलत हो सकते हैं, तो आप उन्हें रिवाइज भी करें समय समय पर। मान लो आपने एक हफ्ते में तीन चैप्टर का टारगेट किया है किसी एक सब्जेक्ट के, तो उन तीन चैप्टर को इस तरीके से पढ़ें कि उसी हफ्ते में रिवीजन भी हो जाए। Clear everyone? I hope the point is clear. Next बात, इसके बाद बात आती है फुल लेंथ मॉक टेस्ट की, क्योंकि देखिए आपका जो टीयर वन क्वालिफाई होगा तभी आप स्किल टेस्ट पर पहुंचेंगे। तो आपको नेक्स्ट जो सबसे इंपॉर्टेंट काम करना है वो है आपका full length mock. Mock test दीजिए, लेकिन याद रखना, मान लो मॉक टेस्ट आपने एक दिया दो घंटे का, ठीक है, टू आवर्स का। अब उसके बाद तुरंत मैंने देखा है कुछ लोग तुरंत देखने बैठ जाते हैं कि मैंने क्या गलती करी। नहीं, थोड़ा सा समय लो और एनालिसिस आप जैसे मान लो सुबह दे रहे हो तो शाम को एनालिसिस करो। मान लो ये आपने मॉर्निंग में दिया तो एनालिसिस में थोड़ा गैप रखना, ये कब होगा, इवनिंग में। और एनालिसिस आपको सिर्फ ये नहीं करना है कि क्या सही हुआ क्या गलत, आपको ये देखना है जो मैंने गलत किया उसमें क्या प्रॉब्लम हुई और आगे अगर ये क्वेश्चन आएगा तो मैं इसमें गलती ना करूं। यानी इसको बोलते हैं प्रॉपर वे ऑफ एनालिसिस। कम से कम दो से तीन घंटे लगेंगे इसमें भी आपको, अगर आप अच्छे से एनालिसिस करते हैं। आप अगर ये पैटर्न फॉलो करते हैं, ट्रस्ट मी ऑन दिस, आपका सिलेक्शन इस एग्जाम में क्या दुनिया के किसी भी एग्जाम में हो सकता है। बट पॉइंट क्या है कि हम उसे फॉलो नहीं करते हैं, राइट right? तो आई होप मेरी बात समझ में आ गई होगी आपको। एक बार पुनः बता दूं, इंग्लिश के लिए शाम को सात बजे आपको जुड़ना है, क्लियर है, और प्रैक्टिस के लिए शाम को पांच बजे।
ये दो चीजें आप कवर अप कीजिए, काम हो जाएगा। और बस रेगुलरिटी बनाए रखें। ये स्किल टेस्ट है, इसके बारे में देखिए ग्रेड सी ग्रेड डी का टाइम ड्यूरेशन उन्होंने दे रखा है, ठीक है। ग्रेड सी के लिए 100 वर्ड्स पर मिनट है और ग्रेड डी के लिए 80 वर्ड्स पर मिनट है। ये टाइम उन्होंने ऑलरेडी है ना बता रखा है, ठीक है। ये वो बात मैंने आपको बताई थी कि अगर आप इंग्लिश में स्टेनो देते हैं यानी टाइपिंग या जो स्किल टेस्ट है, तो जब आपका Selection हो जाएगा तो आपको हिंदी सीखनी पड़ेगी, और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपका कैंडिडेचर यानी प्रोबेशन पीरियड में आपको निरस्त कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए, तो ये कुछ इंफॉर्मेटिव सेक्शंस थे आपके लिए, आई होप आपको समझ में आ गए होंगे। बाकी मिलते हैं शाम को सात बजे और पाँच बजे। पढ़िए अच्छे से, Selection जरूर होगा। All the very best, thank you, take care. अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो सेशन के कमेंट सेक्शन में जरूर पोस्ट करें। All the best.